हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करने वाले हैं MCQs की The Broken Wings के, ठीक है। और ये पोयम जो है वो सरोजिनी नायडू की है, जो मैंने ऑलरेडी पढ़ा दी है, यूट्यूब में class अपलोडेड है, आप लोग देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। आज हम क्वेश्चन की बात करते हैं। फर्स्ट क्या क्वेश्चन है, what does the poem The Broken Wings portray, मतलब ब्रोकन विंग्स जो है कैसा दृश्य दिखाता है। तो ये दृश्य दिखाता है a picture of India under the British rule, a picture of women in the ancient India, a picture of education in pre independence era. तो ये पिक्चर जो दिखाता है, ये जो ब्रिटिश रूल था जब भारत गुलाम था, ऐसी पिक्चर दिखाता है। तो क्वेश्चन नंबर, अ, वन का ऑप्शन नंबर ए ही होगा। What was, what are symbolised as a song word in the poem, मतलब सॉन्ग वर्ड किसे कहा गया है। तो सॉन्ग वर्ड कहा गया है the intellectuals, the poet, the play writer and other. मतलब जो पढ़े लिखा समाज है ना, जो, अ, इंटेलेक्चुअल्स लोग हैं ना, राइटर पोएट जो है ना, इनको सॉन्ग कहा गया है। मतलब इनकी जो पोएम है ना, वही इनको गाना कहा गया है, ठीक है। What has, uh, suppressed the voice of song word in the poem, मतलब किसकी आवाज़ को दबाया जा रहा है पोएम में, ठीक है, क्या दबाया जा रहा है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, uh, wide separate brought in the country, lack quality of food and water, brute force and strict censor by British. मतलब ब्रिटिश के द्वारा काट छांट की जा रही है उसमें। सेंसरशिप मतलब होता है काट छांट करना, और, अ, ब्रूट मतलब होता है ज़बरदस्ती, है ना, बेकार तरीके से दबाव दे करके, ठीक है। तो कोई भी जैसे मान लीजिए पोएट है ना, अगर वो भारत की स्वतंत्रता के बारे में लिखता है तो उसको लिखने नहीं दिया जाता, उसको जेल में बंद कर दिया जाता है। इस प्रकार की चीज़ें हो रही हैं, हो रही थी। What is the great dawn symbolic of in the poem? Great dawn का मतलब क्या है? ग्रेट डॉन का मतलब होता है, वैसे तो आप लोग जानते हैं कि अर्ली मॉर्निंग को बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे पोएम में ये मतलब नहीं है। पोएम में मतलब है लिबराइजेशन। लिबराइजेशन मतलब इम्पेंडिंग लिबराइजेशन मतलब होता है, अ, स्वतंत्रता, ठीक है, स्वतंत्रता है ना, अ, अपनी अपनी, अ, जो है स्वतंत्रता बोलते जिसे बोलते हैं। What does the mournful night in the poem? Mournful night का वैसे तो आप लोग जानते हैं नाम क्या, क्या होता है, मतलब दुख भरी रात, लेकिन यहाँ पे मतलब है period of dominance and suppression, मतलब ऐसा समय जो मतलब किसी के सप्रेशन मतलब दबाव में, डोमिनेंस में चल रहा हो। According to the poem what is the current atmosphere in the poem? तो इस समय का जो पोएम है, पोएम का जो एटमॉस्फेयर है वो कैसा है? ग्लूमी है, फुल ऑफ करप्शन है, full of hope and expectation है, full of jealous and total है। तो ध्यान रखिएगा इस जो पोएम है ना वो क्या है, ऐसी है, full of hope and expectation, मतलब अभी हम भले दुख में हैं लेकिन हमारा जो एक्सपेक्टेशन है ना वो स्वतंत्रता का है, ठीक है। Who are set the threat the path of liberty in the poem, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो पाथ है वो क्या है, यहाँ पे हु किसको कहा गया है कि जो, अ, लिबर्टी के, अ, रास्ते पे जो लोग चल रहे हैं उसको क्या कहा गया है। तो यहाँ पे द पीपल ऑफ इंडिया की बात की गई, हु मतलब द पीपल ऑफ इंडिया, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Who is the poem, who in the poem will got ignore the call of liberty, ठीक है। तो यहाँ पे जो एट नंबर का ऑप्शन होगा वो होगा the bruised and suppressed intellectual, मतलब उसको क्या किया गया है, दबाया गया है, इग्नोर किया जा रहा है, मतलब विशेष उस पर रुचि नहीं लेने दिया जा रहा है लोगों को, ठीक है। What does the broken wings represent in the poem, broken wing क्या रिप्रेजेंट कर रहा है इस पोएम में, तो hurt, injured and suppressed artist and intellectuals, ठीक है। तो ये चीज़ है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये सब पीडीएफ ऑलरेडी आपको मैंने ऐप में अपलोड कर दिया है। ऐप मतलब REWA INSTITUTE का ऐप आपको लोगों को जाना है, REWA INSTITUTE का ऐप डाउनलोड करना है। जब आप REWA INSTITUTE का ऐप डाउनलोड करेंगे तो वहाँ पे आपको कुछ चीज़ें मिलेंगी, एक कोर्स मिलेगा इंग्लिश पीजीटी का, मतलब जो शिक्षक वर्ग एक पात्रता परीक्षा 2023 होने वाली है उसके लिए। तो वो आप जब देखेंगे तो आपको वहाँ पे, अ, ये सब पीडीएफ्स ऑलरेडी अपलोडेड मिलेंगे, मतलब MCQs भी होगा उसमें, पूरी पोएम भी मैंने पढ़ाई होगी, वो पोएम भी होगी, ठीक है। और साथ में एग्ज़ाम फैक्ट जो होते हैं ना, एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट जो फैक्ट होते हैं ना, वो भी आपको वहाँ पे मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> क्वेश्चन, अच्छा वहाँ पे कुछ आपको फ्री स्टडी मटेरियल भी मिलेगा, ठीक है, जैसे मैथ का है, English Grammar का है, तो आप फ्री में भी पढ़ सकते हैं वहाँ पे। ऑनलाइन टेस्ट भी मिलेंगे वहाँ पे, आप ऑनलाइन टेस्ट भी दे सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, what does the broken wing, uh, represent in the poem, तो ये मैंने आपको बता दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the rhyming scheme of the poem, rhyming scheme क्या है पोएम की, तो ध्यान रखिएगा राइमिंग स्कीम है <clears throat> ए ए बी बी, ठीक है, ध्यान रखिएगा ए ए बी बी इसकी राइमिंग स्कीम है, ठीक है। How many section in the poem the broken wing divided, broken wing के जो, अ, दो पार्ट हैं मैं आपको बता दूँ। फर्स्ट पार्ट है क्वेश्चन का जो गोपाल कृष्ण गोखले, गोखले ने किया था और आंसर दिया था सरोजिनी नायडू ने, तो ये दो पार्ट में ये पोएम है, ठीक है। आठ लाइन इधर हैं, आठ लाइन इधर हैं, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में, when was Sarojini Naidu born, Sarojini Naidu का जन्म कब हुआ था, तो ये आप जान लीजिएगा सरोजिनी नायडू का जो जन्म हुआ था वो होता थर्टीन फेब एटीन सेवेंटी नाइन को, ठीक है, थर्टीन फेब एटीन सेवेंटी नाइन को। इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं। Where was Sarojini Naidu educated, Sarojini Naidu की जो एजुकेशन हुई थी वो कहाँ से हुई थी, तो ध्यान रखिएगा चेन्नई में स्टार्टिंग इनकी एजुकेशन हुई थी, बाद में कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में इनकी, अ, एजुकेशन हुआ है, ठीक है। The broken wing was published, एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, अ, ये तो आपको जो यूट्यूब में आप class देख रहे हैं ना, ये class अगर आपको नहीं मिल पा रही है तो आप व्हाट्सएप ग्रुप से भी ऐड हो सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होने के लिए व्हाट्सएप, अ, एक नंबर है, इसमें अपना नेम लिखना है, प्लेस लिखना है और आप कहाँ से हैं, प्लेस ये हो गया, और आप किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं वो लिख देंगे तो मैं आपको ग्रुप में ऐड कर दूँगा और आप बेस्ट स्टडी, मतलब अच्छी से अच्छी स्टडी आप वहाँ पे कर सकते हैं।
साथ में एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, REWA INSTITUTE का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, इसमें आपको बहुत सारी सुविधा मिलेंगी अभी भी और बाद में भी। कुछ चीज़ें मैं आपको यहाँ पे फ्री अवेलेबल करा रहा हूँ और कुछ चीज़ें के लिए छोटा मोटा अमाउंट, मतलब एकदम ना के बराबर अमाउंट लेकर आपको बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो ज्वाइन कीजिए और अच्छी स्टडी कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा 14 क्या था, The Broken Wing was published in. तो ब्रोकन विंग पब्लिश्ड कब हुआ था, तो ध्यान रखिएगा 1970 में इसको क्या किया गया था, पब्लिश्ड कराया गया था। What was The Broken Wing dedicated to? दो ब्रोकन विंग जो है वो किस चीज़ पर क्या है डेडिकेटेड है, ड्रीम ऑफ टुडे पर, ड्रीम ऑफ टुमारो पर, होप ऑफ टुमारो पर। तो ध्यान रखिएगा dream of today and hope of tomorrow, मतलब आज का जो सपना है ना वो कल की आशा है हमारी, ठीक है। <clears throat> तो इस class में हम केवल, अ, 15 क्वेश्चन को ही डिस्कस करेंगे और जो क्वेश्चन बचे हैं उसको नेक्स्ट class में डिस्कस करेंगे, ठीक है। और मेरी केवल इतनी ही, अ, आप लोगों से इतने ही चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि, अ, च-, अ, आप लोग जो है ना, अ, ग्रुप में भी अगर आपको ये सब चीज़ें अच्छी लग रही हैं तो निश्चित तौर पे आप जो है class को भी ज्वाइन कीजिए ऐप में जा कर के, तो आपको फ़ायदा होगा और निश्चित तौर पे आप जो है, अ, एम पी टेट का एग्ज़ाम क्रॉस कर पाएंगे, अ, डम-, ब्रेक कर पाएंगे, ठीक है। तो सपोर्ट कीजिए क्योंकि मैंने जो है ऐप स्टार्ट किया है, ठीक है। ऐप स्टार्ट करना इतनी आसान बात नहीं है और उसको मैंने किया है आप लोग की सहूलियत के लिए ही, ठीक है। तो इसको भी सपोर्ट कीजिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। तो जाके डिस्क्रिप्शन से आप REWA INSTITUTE का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक सबसे ऊपर मिलेगी। उसके बाद आपको English Grammar की कुछ चीज़ें वहाँ पे मिलेंगी, 1000 प्लस क्वेश्चन की सीरीज़ आपको मिलेगी वहाँ पे, सब ये वीडियो class आपको मिलेंगी, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट। और <clears throat> आपको अगर English Grammar का कोर्स करना, करना ज्वाइन करना है तो इंग्लिश आप लिटरेचर का कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, इंग्लिश पीजीटी का। उसमें आपको इस समय पे ऑफर चल रहा है 399 का, तो उस 399 में आपको पूरा क्या मिलेगा, लिटरेचर मिलेगा, पूरा लिटरेचर का मैं आपको, अ, वीडियो दूंगा वहाँ पे, ठीक है, class दूंगा। उसमें नोट्स रहेंगी। अब नोट्स में क्या-क्या रहेगा मैं आपको बता दूं कि नोट्स में पहला पार्ट रहेगा जो चीज़ है, जैसे ऐसे है तो ऐसे मिलेगा, पोएम है तो पोएम मिलेगा, फिर एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन मिलेगा, वर्ड मीनिंग मिलेगी और फिर लास्ट में MCQs मिलेगा। तो इस तरह से पूरा लिटरेचर रहेगा। 50 प्रैक्टिस सेट आपको मिलेंगे जिसमें आपको 30 पर, अ, प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन होंगे। इस तरह से कुल जो क्वेश्चन हुआ 1500 क्वेश्चन हुआ। और ये 1500 क्वेश्चन जो हैं वो सब कहाँ के हैं, व्यापम द्वारा आए हुए क्वेश्चन हैं जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं। साथ में पेडागॉजी की भी नेक्स्ट वीक से class स्टार्ट हो रही है तो वो भी आपको मिलेगी, ठीक है। तो ऐप को डाउनलोड करिए और बेस्ट स्टडी कीजिए, अपनी तैयारी कीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.